Hello everyone. Today we will discuss about future perfect tense. Future perfect tense की बात करेंगे आप। Future Perfect Tense कैसा होता है? इस वाक्य के अंत में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, इस तरह के शब्द आते हैं तो वो होता है आपका Future Perfect Tense। यानी जिस कार्य की भविष्य में होने की संभावना की गई हो या ऐसा अंदाजा लगाया गया हो कि ये कार्य जो है भविष्य में हो चुका होगा। जैसे कि वह स्कूल पहुँच चुका होगा, वर्षा समाप्त हो चुकी होगी, हम खाना खा चुके होंगे। ठीक है, तो यानी ये पूर्णतः भविष्य का जो है अनुमान लगाया जा रहा है कि ऐसा कार्य हो चुका होगा। ठीक है, सो यहाँ पर आप देख रहे हैं चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, इस तरह के वाक्य जो, इस तरह के जो शब्द हैं वाक्य के अंत में आ रहे हैं। अब रूल्स की बात करते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस में। सो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी हेल्पिंग वर्ब की। इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? यहाँ पर दो हेल्पिंग वर्ब है इसकी, shall have and will have. अब दो हम कैसे यूज करेंगे? शैल हैव हम यूज, शैल हैव यूज करेंगे आई और वी के साथ, यानी अगर आपका सब्जेक्ट आई है या आपका सब्जेक्ट वी है तो यूज करेंगे shall have. And if your subject is other, ठीक है, अगर आई और वी को छोड़ के कोई और आपका सब्जेक्ट है तो हम वहां पर विल हैव यूज करेंगे। सो, जैसे कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, जो फ्यूचर के टेंस होते हैं, फ्यूचर चाहे वो फ्यूचर इंडेफिनिट हो चाहे फ्यूचर कॉन्टिन्यूस हो, और अब आप बात कर रहे हैं Future Perfect, तो सारे ही फ्यूचर टेंस में जो होता है शेल आता है, और शेल जो है हम हमेशा आई और वी के साथ लगाते हैं, यानी आई और वी के साथ हमेशा शेल ही लगाएँगे, और उसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट होंगे उनके साथ हम विल का यूज करेंगे। जैसे कि यहाँ पर विल हैव है और शैल हैव है। सो एग्जाम्पल है, I shall have finished my homework, you will have played the football. देख रहे हैं यहाँ पे आई है तो हमने शैल हैव यूज कर दिया, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ना ही आई है ना ही वी है, तो इसलिए हमने यहाँ पर विल हैव यूज कर दिया। बाकी वर्ब की थर्ड फॉर्म, देन आपका ऑब्जेक्ट। सो अफर्मेटिव क्लियर हो गया। देन आता है निगेटिव। अगर निगेटिव है तो क्या करेंगे? शैल हैव और विल हैव जो है इसके बीच में, यानी शैल हैव और विल हैव के बीच में, in the centre of both words we will add not. Not will come in the center of the center of shall have and will have. ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं शेल है, शैल हैव के सेंटर में हमने नॉट लगा दिया, ऐसी विल हैव के सेंटर में नॉट, तो shall not have, will not have, इस तरीके से हो जाएगा। सो एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका। I shall not have done my work, you will not have done your work. So यहाँ पर क्या करना है, सिंपल सा है बस, शैल हैव विल हैव जो हम यहाँ पर लगाते थे इनके सेंटर में नेगेटिव होने पे नॉट ऐड कर देना है आपको।
Then आएगा आपका first type interrogative. In the first type interrogative sentence क्या करना है, जो शेल हैव विल हैव होता है आपका, इसमें हम शेल को सो, uh, यहाँ पर जो है शेल विल, शेल विल पहले आएगा, ठीक है। In the starting, uh, we will use shall और will according to the subject and subject. और जो हैव, जैसे हमने शेल विल हैव, शेल हैव या विल हैव को साथ में लिखते थे, यहाँ पर हम साथ में नहीं लिखेंगे। यहाँ पर हैव जो है इनसे सेपरेट हो जाएगा, उसको हम ऐड करेंगे सब्जेक्ट के just after. So shall will, shall और will, then subject, then have, verb third form, object plus आपका क्वेश्चन मार्क। ओके, नेक्स्ट है आपका एग्जाम्पल, इसका ले लेते हैं। एग्जाम्पल में क्या है, shall I have cook the food and question mark, यानी आई यहाँ पर सब्जेक्ट है तो इसके अकॉर्डिंग हमने शेल यूज किया है। देन आपको जो मैंने बताया था कि हैव जो है सब्जेक्ट के बाद आएगा। Okay, then verb third form and last object and question mark. ऐसे ही यहाँ पर सब्जेक्ट हमारा यू है तो इसके अकॉर्डिंग हमने विल यूज किया है और हैव को हमने सब्जेक्ट के जस्ट आफ्टर लिखना है। So will you have prepared for exam. ये हो गया आपका फर्स्ट टाइप इंटेरोगेटिव, जिसमें हम शेल या विल को सब्जेक्ट से पहले लिखते हैं और हैव को सब्जेक्ट के जस्ट आफ्टर लिखते हैं। ऐसे ही अगर ये सेंटेंसेस आपके जो हैं नेगेटिव फॉर्म में आ जाए तो क्या करना है, तो इसमें हम सेम ये, अ, स्ट्रक्चर यहाँ पर सेम रहेगा, बस हैव से पहले नॉट लगा देंगे। Shall I not have written my exercise, will he not have eaten the pizza. तो यहाँ पर सेम देख रहे हैं ना आप, शेल आई, फिर यहाँ पर हैव लगाते थे तो नेगेटिव है तो हैव नॉट जो है हमेशा हैव से पहले आएगा, यानी सब्जेक्ट के बाद। जो चीज हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि सब्जेक्ट के बाद हमने नॉट लगाना है, तो यहाँ पर भी हम सब्जेक्ट के बाद ही नॉट लगा देंगे और जो हैव था वो अपनी जगह पर ही रहेगा, बस क्या है इससे पहले यहाँ पर नॉट आ जाएगा। Second type interrogative, second type interrogative में क्या करना है, ये बिल्कुल स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम रहने वाला है जो फर्स्ट टाइप में रहता है। जो सेकेंड टाइप इंटेरोगेटिव होता है ना, वो किसी भी टेंस की अगर हम बात करें वो बिल्कुल सेम ही रहता है स्ट्रक्चर। बस क्या होता है कि स्टार्टिंग में हमने क्वेश्चन वर्ड लगा देना होता है, स्टार्टिंग में क्वेश्चन वर्ड लगा देते हैं, ठीक है। सो, uh, जैसे कि why shall I have written the letter, why will he have eaten the mangoes. So यहाँ पर सबसे पहले हमने क्वेश्चन वर्ड लगाया है। ये क्वेश्चन वर्ड शुरू में इसलिए लगाया है क्योंकि इसके जो हिंदी में वाक्य होगा क्या, क्यों, कब, कहाँ, कैसे, जो क्वेश्चन वर्ड है ये हिंदी में जो है बीच में रहते हैं। इस तरह के क्वेश्चन वर्ड अगर सेंटेंस के बीच में आते हैं इन हिंदी तो हम इंग्लिश में शुरू में हमें ये क्वेश्चन वर्ड यूज करने होते हैं, उसकी उसकी इंग्लिश जो है हम स्टार्टिंग में लिखते हैं।
Then जो फ़र्स्ट टाइप का स्ट्रक्चर था सेम वही रहेगा। यहाँ पे शेल विल जो है, यहाँ पर जो सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग ही लगाएँगे। Then have आ जाएगा आपका, और बाकी वर्ब की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। और यही अगर नेगेटिव में है तो कुछ भी नहीं करना, बिल्कुल सेम रहना है, सेम it is. देख रहे हैं ना, why shall I have written the, यहाँ पे लेटर तो स्टोरी, वो तो कोई बात नहीं, बाकी सेम है, बस क्या करा है, आई हैव जो था उसके बीच में क्या आ गया, नॉट आ गया, I not have, you not have, यानी सब्जेक्ट के बाद ही नॉट लगाना है हमने। हमेशा हम सब्जेक्ट के बाद ही नॉट लगाते हैं ना, सेकंड टाइप इंटेरोगेटिव हो चाहे फर्स्ट टाइप इंटेरोगेटिव हो, तो सब्जेक्ट के जस्ट बाद ही हमने नॉट लगा देना है। Thank you.